तो स्टुडेंट्स आज हम डिसकस करेंगे नैफ्रोन नैफ्रोन का दूसरा नाम यूरीनी फैर स्टीबूल है जैसा कि हमने पिछले लेक्चर में आपको बताया था जो किड्नी हैं वो इन छोटी छोटी यूनिटों से मिलके बनी है और इन छोटी छोटी यूनिटों को ही हम नैफ्रोन कहने लग रहे हैं आईए देखिये आज इस नैफ्रोन के बारे में किस तरह के से नैफ्रोन फिल्ट्रेशन ऑफ बलड में काम करता है इसके कौन-कौन से कंपोनेट बलड को फिल्टर करने में मदद करते हैं तो आईए डिसकस करते हैं नेफ्रोन या यूरीनी फैरस टिब्यूल सबसे पहली बात जो नेफ्रोन है नेफ्रोन is the structural and functional unit of kidney किडिनी की जो structural और जो functional unit का अगर नाम पूछे तो आपको क्या पताना है नेफ्रोन विच प्ले इंपोर्टेंट रोल इन विच प्ले इंपोर्टेंट रोल इंपोर्टेंट रोल अन वोल इंफ्लिट्रेशन ओ बलड इंफ्लिट्रेशन ओफ बलड इंफ्लिट्रेशन ओफ बलड मेंन इफ्रोन का बड़ा अग्टेंट और यह रोल 3 cm long एक छोटा सा 3 cm thin thin highly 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 tubular structure tubular structure nephron is a smooth छोटा सा thin पतला सा highly quiet coffee quiet है and tubular structure tubular structure है each kidney each kidney bears about about 8 kidney के अंदर about 1 million nephron 1 million 10 next 1 million nephron 1 million nephron 1 million nephron 1 million nephron nephron छोटा 3 cm thin पतला highly highly quiet tubular structure होती है जो kidney के अंदर पाए जाते हैं जो filtration of blood में important role अजा करता है और जो मुखे खास बात है nephron की कि nephron kidney की structural or functional unit कहलाता है अगर आप से पुछे कि kidney की structural or functional unit कौन सी है तो आप क्या बताएंगे nephron अगर ये पुछे कि human के अंदर excretory and osmoregulatory organ कौन है तो वो आप क्या बताएंगे kidney nephron nephron ने दो टाइब के होते हैं ज्यादा तर जो nephron होते हैं वो renal cortex part के अंदर होते हैं और कुछ यानिकि 20% जो nephron है वो renal medulla part के अंदर होते हैं तो जो nephron जिस part के अंदर पाए जाएंगे उनका उसी तरीके से नाम पढ़ जाता है तो nephron आर ओ nephron आर ओ टू टाइब्स ये जो nephron है ये दो टाइब के हैं नमबर एक cortical nephron cortical nephron ये किस के अंदर है nephron ये cortex part के अंदर है जो kidney का जो renal cortex part है उसके अंदर ये nephron present होते हैं तो इसलिए इनको हम क्या कहेंगे cortical nephron दूसरा है जग्स्टा मेडूलरी nephron ये नाम है J-U-X-T-A जग्स्टा मेडूलरी जग्स्टा मेडूलरी नेफ्रों ये मेडूलरी पार्ट यारिके जो renal मेडूलरी पार्ट है उसके अंदर ये होते हैं तो नेफ्रों नेफ्रों आप इन दोनों में कुछ डिफरेंस की बाते भी लिख सकते हों देखिए ये हम दो पार्ट बनाते हैं ये है रीनल कोर्टेक्स और ये जो पार्ट है मैं नीचे वादा जो बनाने दगराऊं ये है रीनल मेडूला जैसे किट्नी के दो पार्ट हमने पढ़े थे जब किट्नी के स्ट्रक्चर की थी रीनल कोर्टेक्स और रीनल मेडूला ये बीज में ये लाइन मैं आपको समझाने के लिए ये बता रहा हूँ कि ऊपर का हिस्सा क्या है रीनल कोर्टेक्स और नीचे का क्या है रिनल मेडूला अब देखो यह क्लेक्टिंग डप्ट है क्या है यह क्लेक्टिंग डप्ट आपको थोड़ा सा पिक्चर के रूप में इसलिए बताने मगरां कि आप थोड़ी सी बात को और अच्छे तरीके से समझें देखिए जैसे यह कि यह हमारा जो नेफ्रों यह आप देख रहे हैं यह नेफ्रों नहें अब इसका ऊइरल तुड़ा सा टायग्राम भी बनाएगे हैं अभी मैंने कि एक इसकी हलकी से यह डियर्यमिटिक शी वह लि भी है स्ट्टॉकर ताके आप समझ जाए यह नेफ्रों है और यह नेफ्रों यी प्रेक्टिंगीट्स से जूल गया लगग रेनल कॉर्टेक्स में आप देखो इसका जो maximum part है इस nephron का वो किसके अंदर है इस line से उपर और इस line से उपर क्या है रेनल कॉर्टेक्स तो जो nephron जयदा तर किसमें exist हो रेलर कोर्टेक्स के अंदर तो उसको हम क्या कहेंगे कोर्टीकल नेफरों तो ये कुन सा बचेगा कोर्टीकल नेफरों अब जैसे ये वाला है ये नेफरों इसका जो मैक्सिमम पारेट है वो वो आप देख सकते हैं किसके अंदर है मैडूला के अंदर ये जो नेफरों है इसका मैक्सिमम पारेट किसके अंदर है रेलर मैडूला के अंदर तो इस नेफरों को हम जबस्टा मैडूलरी जबस्टा मैडूलरी नेफरों कहेंगे क्योंकि इसका मैक्सिमम पारेट किसमे है रीनल मैडूला में और इस नेफ violence का maximum part किसे में Tower आपा ये नेफरों की structure 10 में भी की थी ये such structure पी is connected लूब ओव हैनल कहते हैं ये लूब ओव handle hinkle donc दूसरा difference क्या है cortical nephron का थोड़ा सा portion किसका loop of halal का renal medulla में है small portion of loop of halal of cortical nephron is present in renal medulla on the other hand maximum part of तो लूप ओफ हैनल ओव जग्स्टा मेडूलरी नेफ्रोन- इस प्रेजैटे'real me. तो जो लूप ओफिनल का ज्यादा पार्ट ribbon meadula के अंदर है loop of mình का कम part ribbon meadula के अंदर है तो यह cortical neuron का थोड़ा part यह just Iran mayadually nephron का जैदा part यह डूसरा difference है तीसरा आप देख सकते हैं यह जो nephron है यह वाला जो nephron है कुछ सा? cortical nephron और यह वाला जो nephron है ये ज़श्टा मेडूलरी नेफरोन है तो किसका साइज बड़ा है आपको देखने से इस पता लग रहा है इसका साइज लार्ज है और इसका साइज समोल है ये तीसरा डिफरेंस है ठीक है और जो चौता डिफरेंस है वो आपको मैं और बता दूँ जो Corbical Nechnothrown है वो Total Nechnothrown का 80% बनाती है यानि के Cortical Nechnothrowns from 80% of Total Nechnothrowns यानि के अगर मान लीजिए 100 Nechnothrown है तो 80 Nechnothrown कों से मिलेंगे ? Cortical Nechnothrown तो ये कितना % बनाएगा के वर Total Nechnothrown का 20% यह चोथा difference हुआ, पहला difference यह size का छोटा, यह size का बड़ा, यह cortex में ज़ादा था, यह medulla में ज़ादा था, दो difference, इसका loop of idol थोड़ा सा थोड़ा पारट है medulla के अंदर, इसका loop of idol ज़ादा यह पार मेडूला के अंदर तीसरा difference, यह total nephron के 80% होते हैं और यह total nephron के 20% होते हैं, चार difference हम इन दोनों तरीके के nephron में करने लग रहे हैं, जो पांच मा डिफरेंस है वो बेहद important है, वो आखको समझ ना पड़ेगा, जो renal cortex में जो नेफरोन पाया जाता है उसको हम cortical nephron कहते हैं अब यह देखेंगे मैं यह देता हूँ cortical nephron maintain cortical nephron maintain plasma volume plasma volume cortical nephron maintain plasma volume in normal condition in normal condition जब condition normal होंगी तो cortical nephron काम करेगा और plasma के अंदर जो water है यह प्लाजमा का जो volume है उसको maintain करेगा cortical nephron अब यह क्या अब renal medulla क्या करेगा renal यह उरी जगस्टा medullary nephron जगस्टा medullary nephron maintain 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 plasma volume plasma volume in कब in जब emergency हो जब पानी की shortage हो तब यह वाला जो nephron है तब यह काम करेगा तो यह पांसमा डिफिनस जगस्टा medullary nephron maintain plasma volume in shortage of water shortage of water तो जब पानी की कमी हो जाएगी तो यह वाला nephron काम करेगा जब normal condition होगी तो यह वाला nephron काम करेगा इस तरीके से हमने इन दोनो nephron के अंदर 5 difference बताई है आपको 500 difference यह diagram भी बनाना है और 5 जो कि आप discuss कर चुके है question क्या रहेगा आपका right difference between cortical nephron and justa medulary nephron क्या question रहेगा difference between cortical nephron and justa medulary nephron और 5 difference लिखनी है और यह जो मैंने आप इन का जो एक photo बनाया था वो भी बना दे यह पहले बना दे या बाद बना दे इस photo से हमें काफी मदद मिलती है इन दोनों में difference करने के लिए अब हम करते है component of nephron component of nephrons जो नेफ्रोन है उसके component अब देखो जो नेफ्रोन है उसके component कौन कौन से है नमबर वन बोमन कैप्सूल एक तो बोमन कैप्सूल अभी हम इसको डाइगान केप में आपको दिखाएंगे बोमन कैप्सूल उसके बाद PCT इसकी फुल फोम है प्रॉक्सीमल PCT की फुल प्रॉक्सीमल प्रॉक्सीमल का मतलब आगे hospitals गौन कौन आगे वारनी quiet tube like structure proximal का मतलब आगे वाला convoluted का मतलब quiet और tubule का मतलब tube like तो PCT की full form है proximal convoluted tubule और PCT second component nephron तीसरा loop of handle h e n e h e n e loop of handle और fourth हमारा जो point वो है d c t d का मतलब distal c का मतलब वही column और luted बीटिड और टी का मतलब टीबी डिस्टल को मेरे टीडिड डिस्टल का मतलब पीछे वाला convoluted का मतलब quiet और टीबूल का मतलब ट्योग लाइक तो पीछे वाला quiet tube like structure तो दीसीटी डिस्टल को रेंटिड टीड तीड आप बीसीटी के बाद फिर आता है कोलेक्टिंग डग्ट फिर क्या है कोलेक्टिंग डग्ट यह जो कंपोनेंट हैं यह कंपोनेंट किसके उत्ते हैं नेफ्रोन के अब जैसे अब थोड़ी सी यह स्ट्रेक्चर बनाई थोड़ी सी अब आप समझें देखो यह मैंने एक रफ फिकर सी एक रफ डाइग्राम साब बनाए है बस इनी कंपोनेंट को हाईलाइट करने के लिए देखो यह वाला जो कपलाइट स्ट्रक्चर आपको जो दिखाई देने लग रहा है यह कपलाइट स्ट्रक्चर क्या रहा ह बोगमन कैप्सूल यह जो कपला इस्ट्रक्चर है यह क्या है बोगमन कैप्सूल अब यह जो यह हाइली क्वाइल्ड इस्ट्रक्चर है यह इसको हम कहेंगे पी-सी-टी प्रॉक्सिमल कॉन्वलिटिब डिवल अब यह जो यू सेट की स्ट्रक्चर है यह इसकी डिसेंडिंग लिम्ब है और यह इसकी असेंडिंग लिम्ब है यह डिसेंडिंग लिम्ब और यह असेंडिंग लिम्ब यह नीचे की तरफ आने लग लिया है यह बुजा और यह उपर की तरफ जाने लग लिम्ब और यह यू सेट की जो स्ट्रक्चर है इसको हम कहेंगे क्या नाम हो जाएगा इसका यहां से लेके यहां तक यह यहां तक यहां तक यहां से लेके और यहां तक यह पूरा क्या है लूब ओफ हैनल यहां कि तीसरा पारट ओप नेफरों जो चोथा पारट है डी सीटी यह क्या कहलाती है डी सीटी यह जो डी सीटी यह पी सीटी की तरह ही है अंतर क्या है पी सीटी नियर टू बोमन कैपसूल बट डी सीटी नियर टू क्लेक्टिंग तक तो जो हमारा लास्ट वाला जो कंपोनेंट बच्ता है वह यह Allah्टै है इसको हम क्या कह रहे हैं को लेक्टिंग डग्ट सीडी को लेक्टिंग डग्ट यानि के सीडी तो यह पांच कंपोनेंट है नेफरों के बोमों कैपसूल यह पांच कंपोनेंट मैंने आपर लिखे हुए हैं अब इस काम थोड़ा सा फेर डाइगराम बनाते हैं ताकि यह सारी चीजें आप अच्छे तरीके से और समझ जाएं और हम इन सब ही को वन बाई वन क्या करेंगे एक्सप्ले देखें यह बोमन कैपसूल है यह क्या है बोमन कैपसूल यह क्या है है प्धक्राइब यह काम ब्देखें प्राइब भी भीजे प्रुए यह मिलाज से जाएं आएंगे यह क्या नहीं आएंगे लिए बोमन कैपसूल कि यह फिर यहां से फिर यह तोड़ा सा पॉर्शन पतला हो जागता है और फिर यह कुलेक्टिंग दर्ट यह कुलेक्टिंग दर्ट तो देखो यह क्या है बोमन कैप्सूल यह क्या है पी सीटी यह क्या है लू ओ हैनल यह है और यह क्या है डी सीटी और यह चोटेशी आज से एक स्ट्रक्चर है यह वाली इसको हम सीटी करते हैं क्या क्या कहते हैं और यह एक लंबी लार्ज ट्यूबिलर स्ट्रक्चर है इसका नाम है सीडी और क्या दर्ट अब देखो यह यह जो नीचे वाली है इसको हम क्या कहेंगे डिसेंडिंग कि डी सेंडिंग कि डिसेंडिंग लिब और इसको असेंडिंग लिब यह जो ऊपर जाने लग रही है यह तोगी असेंडिंग लिब और यह नीचे आने लग रही है यह क्या है डिसेंडिंग लिब अब थोड़ा साथ यह पोर्शन क्या है इसका यह क्या है थिन और यह पोर्षन क्या है थिक यानि कि जो descending limb है उसमें भी thin और thik दो portion है यानि कि जो descending limb में दो person है यह thin portion thin region और पीच वाला thick region इसी तरीके से ascending limb में भी दो पॉर्षन है ये कौन सा है थिन और ये कौन सा है थिक इस थिन और थिक इस पूरे लूप और मैं सेंडिंग डिसेंडिंग थिन और थिक का क्या रोल है हम डिस्कस करेंगे mechanism of formation of urine में जब urine की formation का mechanism करेंगे तो हम बताएंगे जो descending limb है उसमें thin region का क्यारोल है थिक region का क्यारोल है उसी तरीके से जो ascending limb है उसमें thick region और thin region का क्यारोल और पूरे जो loop of final है usage structure उसमें इसका क्यारोल है दूसरा अब यहां से जो हमारी एक बलड वेसल्स बलड लेके आती है और इस पूरे बोमन कैपसूल के अंदर वो ऐसे फैल जाती है तो जो बलड लेके आती है उसका नाम है efferent arteriol एफेरेंट आर्ट्रियोल आर्ट्री की एक ब्रांच है एफेरेंट आर्ट्रियोल यह बलड इस नेफरोन के अंदर मैं तीर का निसान आपको बढ़ा के दिखा रहा हूं बलड लेके आएगी अब च्छनने के बाद यहां पर च्छनने के बाद जो प्योर बलड यह कैसा बलड लेके आएगी इम्प्योर कौन लेके आएगी आर्ट्रियों और यह किस के अंदर लेके आएगी गौमन कैपसूल के अन च्छनने के बाद ये बलड को प्योर बलड को कुन से बलड को प्योर बलड को लेके जाएगी इफ्रेंट आर्ट्रियोल इसका क्या नाम है इफ्रेंट आर्ट्रियोल इफ्रेंट आर्ट्रियोल जो प्योर बलड होगा वो उसको वापिस लेके जाएगी च्छनने के बाद अब यह जो बोबर्म कैपसूल का जो यह इसा है यहाँ पर यह नैटवर्म बन जता है कैपिलरीज का क्या बन जता है यह नैटवर्म बन जता है लगबग, पचास के करीब यहां पर кैपिलरीज होती है वो पचास के करीब जो कैपिलरीज हैं वो आपस में इस तरीके से असोयट हो जाती है की एक नेट्वर्क बन जाता है और उस उच्छे को, उस नेट्वर्क को हम क्या कहते हैं गलो मेरूलस गलो मेरूलस गलो मेरूलस नेट वर्क ओफ केपिलरीज को कहते हैं नेट वर्क ओफ केपिलरीज और ये लग बग फिव्टी के करीब होती है तो ये जो नेट वर्क ओफ केपिलरीज बनता है जो जाल बनता है लग बग पचास केपिलरी का उस जालोब को हम क्या कहते हैं गलोब मेरूलस अब हमारे पास दो चीज़े हैं एक तो ये बोमन कैप्सूल ये कपले श्टक्चर बीसी और दूसरा इसके अंदर जो नेट वर कोफ के पर रीज बना हुआ है जिसको हम गलोब मेरूलस कहते हैं इन दोनों को मिला गया जाए गल मेरूलस को और बोमन कैप्सूल मैं लिए देता हूं गलो मेरूलस पलस बोमन कैप्सूल इन दोनों को मिला दिया जाए तो उसको हम मालफीजियन बोडी कहेंगे मालफीजियन बोडी क्या कहेंगे उसको मालफीजियन बोडी मालफीजियन बोडी मालफीजियन बोडी दोनों को मिना के बोलते हैं किस किस को गलो मेरूलस को और बोमन कैपसूल को जो बोमन कैपसूल है वो कपलाइट स्ट्रक्चर है और जो गलो मेरूलस है वो मैंने बताया था ये नेटवर्क है ये जाल है कैपेडरीज का लगभग इसके अंदर पचास कैपेडरीज है वापस मगुट इसको गलो मेरुलस करते हैं, तो गलो मेरुलस पलस गोमनकैपसुल इज लोन एज माल्फिजियन बोड़े, म, A, N, P, I, G, H, I, ए, M. माल्फिजियन बोड़े. ठीक है, अब आप वह और बात यहां पर देखनी है, जो ये बोमन कैपसूल है, ये बोमन कैपसूल, इसकी दो लेयर्स, इसकी दो गोल है, इसकी दो गोल है, एक तो ये वादी गोल, और एक ये वादी गोल, आपको दिखाई की तेरे लग रही होगी, ये दो गोल है, ये इनर गोल है, इसको विसरल गोल बोलते हैं, क्या बोलते ह पेरिटल वोल, तो दो वोल होती है, विसरल वोल और पेरिटल वोल, जो ये विसरल वोल होती है, इसमें छोटे-छोटे पोर होते हैं, पोटो साइट सेल होती है, और ये पोरस होती है, और ये थिन होती है, इसका वोल हम जब मेकैनिजम ओफ यूरील फोर्मेशन करेंगे, तो वहां पर discuss करेंगे अब यहां आप यह समझने जो बोल्मन कैप्सूल है वो दो गोल से बना हुआ है अंदर वाली गोल को विस्टरल और बार वाली को पेरेटर और इसके अंदर जो गुच्छा है जो जाल है वो गलोमेवलस है गलोमेवलस प्लस प्लोस गॉंपन के थूप स्थिन वोड़ी कहते हैं इंप्योर ब्लट किस थूप नयाफ़ो नवब इगा एफेरेंट आर्टियोन देटर जोपर चणने के बाद पूरे मालफिजर बोड़ी में चणने के बाद जो प्योर बलट है वो किसके त्रूप तीर का निशान बार की तरफ दिखाया है इफरेंट आइट उनके त्रूप वह पस्षेना जाएगा अब छोटी सी बात है जो बड़ी बड़ी चीजे हैं जैसे RBC, WBC, बलट पलेट लेट, और प्रोटीन यह बड़ी चीजे हैं कौन-कौन सी RBC, WBC, पलेट लेट लेट प्रोटीन वह तो यहां पर छनेगी नहीं क्योंकि उनका साइज बड़ा होता है बाकि जितनी भी बलट के अंदर डिजोर्ड सब्स्टांस है चाहिए विलुकोज हों चाहिए, अमिन्वेसीड, फैटी असेड, मिनरल Ed says, शोल्ट हो चाहिए, आईनस हों चाहिए, कुछ भी मी हो एछिए इन चार चीजों को छोड़के सारी की सारी वह प्लाजमा के साथ इन मैसे ऐसे सर्कुलेट करेंगी ऐसे सर्कुलेट करेंगी ये चार चीजे तो यहां छण नहीं पाएंगी क्योंकि उनका साइज बड़ा है बाकि सारी डिजोल्ड सब्स्टांस प्लाजमा में ये ऐसे जो पूरा जो नैफरोन है इसमें ऐसे सर्कुलेट करेंगी जो काम की चीज होगी उन मेंसे वो तो बाहर इकाल दी जाएगी कहीं पर भी ये तीर का निसान बाहर की तरफ दिखा रहा हूं ये तीर का निसान बाहर का मतलब है वो तो बाहर यहां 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 इसको हम टिस्जू फ्लूड कहेंगी जो बाहर है वो क्या है टिस्जू फ्लूड इंद्रान से देखें जो बाहर ह इस नैफ्रोन के बाहर वो क्या है टिस्ट तो जो जितनी भी काम की चीज़ें होगी वो तो किसमें एब्जोर्ब करनी जाएंगी टिस्टू फिलुड के अंदर बाकी जो चीज काम की नहीं है जो एकसस है जो अन्वांटिड है जो टॉक्सिक है जो वेस्ट है वो इसमें से चलती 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 देरे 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 और सभी पार्ट से होती हुई कुलेक्टिंड़ से होती हुई और ये यूरीटर में खुल जाएगी किसमें खुल जाएगी यूरीटर के अंदर तो दो चीजें हैं बरड के अंदर काम की चीजें और वेस्ट चीजें तो काम की चीज़ें कौन एब्जोर्ब करनेगा टिश्व फ्लूट जो इस नैफरोन के बाहर जो भी फ्लूट बरा हुआ है वो टिश्व फ्लूट है तो काम की चीज़ें किसमें आ जाएंगी टिश्व फ्लूट में और जो टिश्व फ्लूट में काम की चीज़ें नहीं है वो अब इस किसमें डालती जाएंगी नेफ्रोन के अंदर और जो इसके अंदर बची हुई का खराब चीज़े हैं और जो टिश्यू प्लूटिन जो खराब चीज़े इसके अंदर डाली हैं वो सारी किसमें पहुंचेंगी और फिर किसमें चली जाएंगी यूरीटर में और फिर यूरीटर से किसमें यूरीनरी बलेडर के अंदर तो इस तरीके से ये पूरा नेफ्रोन बलड को च्छानने का काम करता है काम की चीज़ें अपने पास रख लेता है तिशू फ्लूड के अंदर रख लेता है वहां से वो काम की चीज़ें दो बारा बलड के तो फिर से रियाप्जोर्ब कर ली जाती हैं और जो बेकार चीज़ें वो इस पूरे नेफ्रोन के धुरू यूरीटर में पहुंच जाती हैं और फिर यूरीटर यूरीनरी बलेडर में खुलते हैं और यूरीनरी बलेडर से यूरीटरा से होते हुए यूरीन को उन बेकार चीज़ों के साथ बाहर निकाल दिया जाता है तो अभी जश्ट हमने थोड़ा सा इनका क्या किया है या आपको थोड़ा सा समझाने की कोशिस की है कि ये इसके पार्ट है कैसे बलड़ाएगा कैसे च्छनेगा किस किस पार्ट से जाएगा काम की चीज़े कहां पर रह जाएगी बेगार की चीज़े कैसे सरकुरिट करके बा बाल आता है यह सारी चीजें इसमें बताईएं नेक्ट लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे इन सभी पांचों कमपोनेंट को वन बाई वन जो बाते हैं यहां बताई हैं उन्हीं वो आधार बनाके इनकी हम डिस्क्रिप्शन करेंगे बोमर कैप्सूल की भी गलो मैलूरस की भी पी सीटी की भी लूप ओफ हैनल की भी डिसीटी की भी और कॉलेक्टिंग डप्ट की भी ठीक है तो नेक्ट लेक्चर के लिए रेडी रहें और इसको अच्छे तरीके से समझने की कोशिस करें